नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आपको मालूम है कि हमने ज्योतिष ज्ञान के नाम से एक सीरीज चलाई है जिसमें हम फ्रॉम द वेरी बेसिक से लेके और एडवांस astrology तक आपको पढ़ाएंगे। और वो अगर पाठ आप पढ़ लेते हैं, वो लेक्चर्स आप कर लेते हैं, वो हर पाठ देख लेते हैं, तो मुझे पूरा उम्मीद है, उसमें कोई संशय नहीं कि आप अच्छे ज्योतिष बन सकेंगे। तो आज हम अगला पार्ट शुरू करते हैं। पीछे हम लोगों ने ग्रह किस भाव से क्या देखते हैं ये सब बताया था, किस भाव से कौन से अंग देखते हैं वो सब बताया था। आज हम बताएंगे कि ग्रह कौन कौन से हैं जो नौ ग्रह हमारे हैं और उनके कारक क्या क्या हैं। तो कारक बताने के लिए मैं आपको स्क्रीन शेयर कर लेता हूं ताकि आपको आइडिया रहे कि प्रेजेंटेशन दिखा के कि आपको कौन कौन से कारक इसके अंदर बताए जाने हैं। ग्रह के देखिए कारक होते हैं, सूर्य, चंद्रमा, मंगल, बुध, गुरु, इन सबके कुछ ना कुछ कारक होते हैं। मतलब ये कोई ना कोई चीज को करते हैं। अब ये कारक जो होता है ये क्या चीज होती है? सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है कि ग्रह के कारक, कारक क्या चीज होती है? कारक का मतलब होता है कि इन चीजों का स्वामित्व उनको है, इन चीजों का स्वामित्व उनको है, इन ग्रहों को। सूर्य को किन चीजों का कारक बोला गया है, मंगल चंद्रमा को किस चीज का कारक बोला गया है, मंगल को किस चीज का कारक बोला गया है, बुध को किस चीज का कारक बोला गया है। ये डिफरेंट ग्रहों के डिफरेंट डिफरेंट कारक हैं। और जब भी आपकी प्रेडिक्शन में ऐसी कोई बात आती है कि भाई आ, हमें नौकरी कम मिलेगी या हमें वो आ, हमारे स्कूल के एग्जाम में हम पास होंगे या नहीं, तो उस केस में ये जरूर देखना होता है कि कौन सा भाव इन्वॉल्व है और कौन सा ग्रह इन्वॉल्व है। तो उसके लिए आपको मालूम होना चाहिए कि हर ग्रह के क्या क्या कारकत्व हैं। तो उससे आपको मालूम हो जाएगा। अगर कारकत्व आपको मालूम होंगे तो जैसे ही कोई प्रश्न पूछेगा आपसे तो आप उससे कारकत्व को देखते हुए कि क्या किस बारे में प्रश्न है, आप ग्रह डिसाइड कर सकते हैं और ग्रह की पोजीशन देख सकते हैं कुंडली के अंदर। अगर ग्रह स्ट्रांग है, अच्छा है, तो जाहिर सी बात है कि काम होगा, और ग्रह अगर इतना अच्छा नहीं है तो थोड़ा काम में रुकावटें आएंगी। तो आज हम शुरू करते हैं सूर्य के कारक, कि सूर्य ग्रह जो होता है वो किन किन चीजों का स्वामित्व रखता है या वो किन किन चीजों का कारक है। देखिए, सबसे पहले तो शास्त्रों में बताया गया है कि सूर्य आत्मा का कारक है। ये सबसे पहली फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट थिंग है। अगर एक वर्ड में बोलूं तो सूर्य आत्मा का, का कारक है। यानी अगर सूर्य मजबूत है तो ऐसे इंसान का सेल्फ कॉन्फिडेंस, उसकी आत्मिक शक्ति बहुत मजबूत होगी। अब कुंडली में सूर्य कैसे मजबूत होता है या सूर्य कमजोर कैसे होता है, ये हम लोग आपको आगे पढ़ाएंगे। जब हम ग्रहों की मजबूती पे आएंगे, ग्रहों के बल पे आएंगे, तब हम ये क्लास में पढ़ाएंगे। लेकिन अभी इतना समझिए कि आपकी कुंडली में सूर्य अगर मजबूत है, अच्छे भाव में बैठा हुआ है, तो आत्मिक शक्ति बढ़ती है। अच्छे भाव कौन से हैं या आपके अच्छे भाव जो नहीं हैं, अशुभ भाव वो कौन से हैं, वो पीछे मैं आपको पढ़ा चुका हूं, कौन से अच्छे भाव हैं, कौन से अशुभ भाव हैं। तो अगर किसी ने वो वीडियो ना देखी हो तो वीडियो कृपया देख ले, तो उससे आपको आसानी आएगी। तो अगर सूर्य अच्छे भाव में बैठा हो, जो मैंने बताया है ए ग्रेड के भावों में, बी ग्रेड के भावों में, तो आत्मिक शक्ति अच्छी होती है। सूर्य पिता का कारक भी होता है। अगर पिता का प्रश्न पूछा जाए तो सूर्य को जरूर देखना चाहिए। अगर सूर्य कुंडली में पीड़ित है तो पिता को समस्या हो सकती है, पिता को बीमारी हो सकती है या पिता से समस्या हो सकती है। सूर्य अनुशासन का कारक भी है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि सूर्य अगर अच्छा होगा आपको तो आप बहुत डिसिप्लिन होंगे। अगर सूर्य की दशा आपकी आ जाए और सूर्य आपका अच्छा हो तो आप बहुत डिसिप्लिन रूप से बिहेव करेंगे, पंचुअल होंगे, क्योंकि सूर्य पंचुअल है। सूर्य को मालूम है किस समय उगना है और किस समय डूबना है, तो सूर्य से ज्यादा पंचुअल कोई है नहीं शायद। तो इसलिए सूर्य अनुशासन का कारक भी, सूर्य मंदिर और किलों का कारक है कि सूर्य भगवान है, तो ये मंदिर, जितने भी मंदिर होते हैं या किले होते हैं, फोर्ट्स होते हैं, इनकी बात जब चलती है तो सूर्य को ध्यान रखना पड़ता है कि सूर्य ग्रह कैसा है। आत्मबल, ये आपको बताया कि आत्मबल का कारक है, सरकार का कारक है। सूर्य ग्रहों में राजा कहलाता है। जैसे कि ग्रहों का मंत्रिमंडल है कि सूर्य को राजा बोलते हैं, चंद्रमा को राजा बोलते हैं, मंगल को सेनापति बोलते हैं, बुध को राजकुमार बोलते हैं, बृहस्पति को मंत्री बोलते हैं, शुक्र को मंत्री बोलते हैं, शनि को भृत्य यानी सेवक बोलते हैं। तो इसी प्रकार से सूर्य चूंकि राजा है और सूर्य किसी का अच्छा है, और पहले जमाने में क्या होता था, सरकार का मतलब पहले जमाने में होता था राजा, राजा का राज चलता था पहले जमाने में। जब ये शास्त्र लिखे गए थे उस वक्त तो राजाओं के राज थे, तो उस वक्त ये बोलते थे कि भाई आपका राजा से कोई काम होना है या राजा आपके ऊपर काफी मेहरबान होगा, तो वो बोलते थे जब सरकार की बात होती थी। आज की डेट में सरकारें चेंज हो गई हैं, अब राजा नाम की चीज तो रही नहीं है, अब सरकार हो गई है। तो सूर्य का सरकार से संबंध आ गया, सरकार का कारक भी सूर्य है। अगर कहते हैं कि सरकारी नौकरी मिलेगी या नहीं मिलेगी तो भी हमें सूर्य को देखना पड़ता है। सरकार से फायदा होगा या नहीं फायदा होगा हमको, तो भी हम सूर्य की मजबूती को देखेंगे कि सूर्य हमारा मजबूत है या नहीं है। तो ये सब चीजें सूर्य से देखी जाती है। सरकारी नौकरी का कारक सूर्य है, जैसे मैंने आपको बताया कि सरकारी नौकरी मिलेगी या नहीं मिलेगी, अक्सर बच्चों का प्रश्न होता है ये वाला, तो उसके लिए सूर्य और गुरु को देखते हैं। आगे गुरु का ही बताएंगे आपको जब कारक आएंगे उसके, बट सूर्य का भी एक बहुत इंपॉर्टेंट है कि सूर्य सरकार का कारक है।
सूर्य पद एवं प्रतिष्ठा का कारक है। अगर सूर्य आपका कुंडली में अच्छा है तो आप अच्छे पद पे होंगे, आपकी प्रतिष्ठा होगी, आपका नाम होगा, आपकी एक कॉर्पोरेशन में, आपकी एक कंपनी के अंदर एक आइडेंटिटी होगी। सूर्य हड्डियों का कारक भी होता है, बोन्स का। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हम दो शब्द में बात करें तो सूर्य आत्मा कारक और सूर्य हड्डियों कारक। अगर मेडिकल के हिसाब से देखें तो हड्डियों कारक और वैसे देखें तो आत्मा कारक, दो शब्द बोलते हैं। हड्डियाँ कारक हैं। अगर सूर्य कमजोर है, सूर्य बहुत कमजोर है तो ऐसे आदमी की हड्डियाँ भी कमजोर होती हैं, बोन्स कमजोर होती हैं, थोड़ी चोट लगने पर ही उसके हाथ टूटने का डर हो जाता है या पैर टूटने का डर हो जाता है, अगर थोड़ी बहुत भी चोट लगती है तो ये हड्डियों का कारक भी है। सूर्य आंख का कारक भी है। अगर आप सूर्य कमजोर है, सूर्य पीड़ित है तो आंख में प्रॉब्लम हो सकती है, समस्या हो सकती है, क्योंकि सूर्य की रोशनी में हम लोग देखते हैं, चंद्रमा की रोशनी में हम लोग देखते हैं, तो सूर्य चंद्रमा को दोनों का आंख का कारक बोला गया है। तो सूर्य आंख का कारक, पूर्व दिशा का स्वामी है सूर्य। अगर सूर्य आपका मजबूत है तो ईस्ट साइड के अंदर, पूर्व दिशा के अंदर आप कोई काम करें तो आपको बहुत फायदा मिलेगा। राज्य का कारक है, राज्य मैंने आपको बता ही दिया कि राजा के स्वतंत्र सरकार का कारक है। लंबे समय तक किसी इंसान को क्रोध रहता है तो वो भी सूर्य कारक है उसका। अगर सूर्य कमजोर है किसी का तो उसको जब क्रोध आता है तो लंबे समय तक रहता है क्रोध उसका, अदरवाइज तो क्रोध आएगा चला जाएगा पल भर में। लेकिन किसी का लंबे समय तक क्रोध टिका रहता है, इसका मतलब सूर्य कमजोर है उसका, उसको सूर्य का उपाय करना चाहिए। आंख का कारक है सूर्य, उत्साह का कारक है सूर्य। जंगल घूमना, सूर्य की राशि होती है सिंह, सूर्य की राशि होती है सिंह, जो मूल त्रिकोण राशि भी है और वैसे भी स्व राशि भी उसकी सिंह है। और सिंह जो है उसकी क्या खासियत है कि वो जंगल में राजा की तरह रहता है। तो ऐसे इंसान जिनका सूर्य अच्छा होता है उनको जैसे नेशनल पार्क्स हैं, जिम कॉर्बेट पार्क है या काजीरंगा पार्क है, ऐसे पार्क देखने में बड़ा अच्छा लगता है। वो जंगल घूमना पसंद बहुत करते हैं, पहाड़ों पर जाना बहुत पसंद करते हैं, क्योंकि ये सूर्य से आता है। आपके बिहेवियर का कारक सूर्य है, पित्त का कारक सूर्य है। तीन तरह के दोष होते हैं, चार तरह के दोष समझिए, वात, पित्त, कफ और एक त्रिदोष। वायु दोष, कफ दोष, पित्त दोष और एक त्रिदोष। इन चारों दोषों से ही बीमारी होती है। दुनिया की कोई ऐसी बीमारी नहीं है जो इन चारों दोषों से ना हो, इन चार दोष से ही होती है। कोई भी बीमारी ऐसी नहीं है। उन चार में से कोई ना कोई दोष आपको होगा, या तो आपको पित्त दोष होगा, या आपको वात दोष होगा, या आपको कफ दोष होगा, या आपको तीनों दोष का कुछ ना कुछ प्रभाव होगा। पित्त दोष होगा तो एसिडिटी, जो बुखार, ये सब चीजें चलती हैं आपकी। वात दोष होगा तो गैस्ट्रिक ट्रबल चलती है, पेट में इन्फेक्शन चलते हैं, आपके सारे गैस्ट्रोइंटेस्टाइन की प्रॉब्लम चलती हैं, वो सारी प्रॉब्लम वात रोग से हमारी हो जाती हैं।
तो ये सारे जो हैं कफ रोग है, तो जितने भी जुकाम हैं, फेफड़ों की बीमारी है, ये सब चीजें कफ रोग से हमारी हो जाती हैं। ब्लड में इन्फेक्शन है, सब चीजें इनसे हो जाती हैं। पित्त का वात, कफ और त्रिदोष, यानी तीनों दोषों में कुछ कुछ सब में मिला हो तो त्रिदोष बोलते हैं उसको। तो हर ग्रह किसी ना किसी चीज का कारक है, किसी ना किसी दोष का कारक है। जैसे सूर्य पित्त का कारक है, तो सूर्य से पित्त की बात होती है। सूर्य कमजोर हो, बहुत कमजोर हो, तो ऐसा इंसान को पित्त की प्रॉब्लम रहती है, पित्त की प्रकृति रहती है। सूर्य शक्ति का कारक है, अच्छे बल का कारक है, अग्नि का कारक है सूर्य। सूर्य अग्नि का कारक भी है, शिव पूजा का कारक है। अगर सूर्य है, शिव पूजा का कारक का मतलब क्या हुआ कि किसी कुंडली में अगर सूर्य बहुत कमजोर है, अगर किसी कुंडली में सूर्य बहुत कमजोर है, तो ऐसा इंसान अगर भगवान शिव की पूजा करे तो उसका सूर्य शांत हो जाता है और सूर्य से मिलने वाले गलत फल या सूर्य से मिलने वाले अशुभ फल उसको नहीं मिलते। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। सूर्य आत्म साक्षात्कार का कारक है। आत्म साक्षात्कार किसे बोलते हैं? सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन, जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन। यानी आप अपना को खुद साक्षात्कार कीजिए, अपना अपने आप को खुद देखिए, अपने आप में झांकिए कि आप कैसे हैं, आप में क्या कमी है, आप में क्या अच्छाइयां हैं, क्या स्ट्रेंथ है, क्या वीकनेस है। तो आप अपने आप में झांक के देखिए, उसको बोलते हैं आत्म साक्षात्कार। तो जब उसकी बात चलती है तो भी सूर्य को कारक सूर्य से ही देखा जाता है। अगर सूर्य अच्छा होगा तो आप अपने अंदर झांकने में सक्षम होंगे, आप अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेस को बहुत अच्छी तरह से पहचान पाएंगे। सूर्य कमजोर होगा तो आप अपने अंदर झांकने में वीक होंगे, अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेस को आप इतनी अच्छी तरीके से नहीं जज कर पाएंगे। सूर्य राजा का कारक है, ये तो आपको बता ही दिया। सूर्य लकड़ी का कारक भी है। जो जंगल है, जंगल में लकड़ी होती है, तो सूर्य लकड़ी का कारक है। यानी अगर किसी का सूर्य अच्छा है, अगर वो लकड़ी का व्यापार करे, उसके लिए बहुत अच्छा है, बहुत फायदा होगा उसको, सूर्य अच्छा है तो। सूर्य लकड़ी का कारक। तो इस तरीके से ये सूर्य के कारक मैंने आपको सारे बताए। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको चंद्रमा का कारक बताऊंगा। और इससे पहले कि मैं वीडियो खत्म करूं, मैं आपको एक सूचना देना चाहता हूं कि हम लोग कुंडली प्रैक्टिस की क्लास, हमारी कुंडली कुंडली एनालिसिस की क्लास हमारी स्टार्ट चल रही है। तो जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं कुंडली एनालिसिस क्लास में या एस्ट्रोलॉजी क्लास में, वो भी एडवांस एस्ट्रोलॉजी क्लास हमारी चल रही है, उसमें ज्वाइन करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं जल्द ही। तो मैं आपको फिर जल्द ही नेक्स्ट वीडियो जो आप मेरी आएगी उसके अंदर मैं आपको चंद्रमा के बारे में बताऊंगा। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।